हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो आज है Ramzan का बारहवां रोज़ा। बारहवें रोज़े की यहाँ पे मैं Iftar की तैयारी कर रही हूँ। तो सारी सब्जियाँ, सारे मसाले मैंने यहाँ पे आटा वगैरह सब निकाल के रख दिया। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही Tasty Paneer roll. तो Sabse pehle मैंने मैदा ले लिया है, फिर swaad anusar namak, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच पिसी हुई चीनी, आधी कटोरी मैंने दही डाल दिया है और यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदा लिया है। थोड़ा थोड़ा हमने पानी डालकर इसका एक नरम डो लगा के दस से बारह मिनट के लिए रख देना है। फिर मैंने ले लिया है paneer, उसको हमने छोटे छोटे पीसीज में कट कर देना है। ये paneer मैंने घर पे ही बनाया है, जो दूध फट गया था ना मेरा, मैंने उसी का paneer बना दिया। फिर मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया, उसमें बारीक कटा हुआ जिंजर गार्लिक डाल देना। मैंने मैंने यहाँ पे ग्रेट किया हुआ जिंजर गार्लिक डाला है, आप जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी डाल सकते हो। एक, एक पतला कटा हुआ हमने प्याज डाल देना है, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, Tamatar डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब तक हमारी सब्जियाँ हल्की सी नरम होती हैं तब तक हमने चटनी तैयार कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे धनिया पत्ता, हरी मिर्च, लहसुन ले लिया है। उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेना है। फिर हमने ले लेना है थोड़ा सा दही और जो हमने चटनी पीसा है उसको हमने दही के अंदर डाल देना है। दो चम्मच भर के मेयोनीज डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। swaad anusar namak डाल देना है, फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। अब इसको हमने साइड में रख देना है और यहाँ जो हमारी सब्जी है वो भी गल चुकी है। इसके अंदर हमने मसाले डाल देने, तो मैंने जीरा पाउडर, swaad anusar namak, Chat masala, lal mirch powder, धनिया पाउडर, ये सारे मसाले हमने इसके अंदर डाल देना है। डालने के बाद सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी तो इसके अंदर हमने तीन छोटे चम्मच टमाटो केचप डाल देना है, थोड़ा सा सोया सॉस, थोड़ा सा विनेगर डाल देना है और अच्छे से सभी को मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमने डाल देना है इसके अंदर paneer और सारे मसाले paneer के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट के लिए इसको ऐसे ही हमने भूनना है। उसके बाद मैंने ले लिया है डो, जिसको हमने बारह मिनट के लिए रख दिया था। एक बार उसको अच्छे से हमने गूंद लेना है, छोटी छोटी लोई बना लेनी है और इसको हमने बिल्कुल पतली पतली एक रोटी बना लेनी है, बड़ी सी रोटी बनाना। रोटी बना के हमने इसको तवे के ऊपर डाल के दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से सेक लेना है। ज़्यादा इसको इस पर कलर नहीं लाना, बस इतना सेकना है ताकि ये कच्ची ना रहे। सेम ऐसे ही हमने सारी रोटियां सेकनी है, जैसे मैं ये सेक रही हूँ। इसको हल्का सा कपड़े से प्रेस करते हुए फुला लेना है और यहाँ जो हमारी रोटी है बिल्कुल बनकर तैयार है। ऐसे ही हमने सारी रोटियों को बना लेना है। हमारी स्टफिंग भी तैयार है paneer की। अब हमने रोटी के ऊपर हल्का सा Butter लगा देना है। Butter को पूरे में अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद टमाटो केचप जो हमने ग्रीन चटनी बनाई थी वो डाल के इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है पूरी रोटी के ऊपर। फिर हमने बीच के बीच स्टफिंग रख देना है, ऊपर से प्याज रख देंगे, जो हमने हरी चटनी बनाई थी वो डाल देना है ऊपर से हल्का सा, और इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ये फोल्ड हो चुका है। ऐसे ही हमने सारे रोल को फोल्ड कर लेना है और तवे के ऊपर रख देना है। ऊपर से हल्का हल्का Butter लगा के दोनों साइड हमने इसको पलटते हुए अच्छे से सेक लेना है। हल्का हल्का सेकना है, ज़्यादा इस पर कलर नहीं लाना है। हमारे जो रोल है बिल्कुल अच्छे से सीख चुके हैं, हल्का हल्का कलर आ चुका है। अब इसको हमने तवे से उतार लेना है और इसको हमने आधे आधे पीसीज में कट कर देना है। आप चाहें तो पूरा भी खा सकते हो, आधे आधे पीसीज में कट करोगे तो खाने में आसानी रहेगी। तो यहाँ देखिए हमारे टेस्टी चटपटे paneer roll बनकर तैयार है। आप इसे अपनी फैमिली के लिए Iftar में ज़रूर बनाइएगा। कमेंट करके बताना आपको ये recipe कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नई recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह।